मैं आई थी बांगो नगर पुली स्केशन अपने भाई के खिलाफ कम्प्रेंग करने के लिए हुशने मुझे मारा था हलो गाईज आप देख रहे हैं फिल्मे बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका बिग बॉस ओडिटी फेम अदनान शेक ने जब से शादी की है आईशा से तब से वो लगातार सुर्खिया बटो रहे हैं बीते दिनों वो शादी की खुशिया मना रहे थे तो उसी बीच एक नया अपडेट सामने आ गया और वो अपडेट था कि अदनान की बेहन इफद ने उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं बेहन इफद का कहना है कि भाई ने उसकी पेटाई की है और साथी साथ उसके ससुर को भी पीटा है और अब ये भी कहा जा रहा था कि जो अदनान की बेहन है उसने अपने भाई की खिलाफ F.I.R. दर्ज करवाई है पहले तो अदनान इन तमाम बातों पर बिल्कुल चुप थे पर अब अदनान ने चुपपी तोड़ते हुए अपनी बेहन को जम कर फटकार भी लगाई है जम कर भडास निकालते दिखाई दिये हैं वो अपनी बेहन पर उन्होंने कहा है कि F.I.R. की फेक कॉपी वारल कर रहे हैं कोई बात नहीं तुम भी यही हो हम भी यहीं है मैंने भी बहुत सारी F.I.R. नौन कॉंजिबल शिकायत की है सही टाइम पर जो जेल की सलाखों के पीछे होगा तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे मुंबई पुलिस पर पूरा भरोसा है इसके लावा और क्या कुछ कहा है अदनान ने आप खुद ही सुन लीजिए इस वीडियो को जो की सोशल मीडिया पर धडलले से वाइरल हो रहा है लाएक कोई बात नहीं है तुम भी यही हो हम भी यही है मैं भी बहुत सारी एंसी किया ऑई रेफाइर किया उंटायम पर जो गलत है वो बार के पीछे रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे मुंबई पुलिस पर और इंडिन कउंस्टुटिशन पर पूरा भरुसा है त और वो अपनी पत्नी के साथ अपनी शादी शुदा जंदगी में काफी खुश है अदनान और उनकी पत्नी की शादी बहुत जादा सुर्ख्या बटोरती रही क्योंकि आईशा की अभी तक पहचान नहीं हो पाई है आईशा हर फंक्शन में शादी के चहरे पर मास्क लगाए नजर आई बहराल गाईज मैं आपको एक बार फिर सद सुनाना चाहती हूँ वो वीडियो जो की अदनान ने अब अपनी सफाई पेश करते हुए बेहन द्वारा लगाए गए आरोपों को पूरी तरीके से गलत बताया है हाई ब्रीबन तो मैं देख रहा हूँ कि तीन चार दिन से कुछ रिमर्स फैल रहे हैं और मैं इसके रिप्लाइ करना मुनासिब नहीं समझा पर फिर पियार वाले उठा के उसीज को डाल रहे हैं क्योंकि अदनान की शादी बहुत जादा हाइप में थी और बहुत लोगों को ये नजरों में खटके खास कर कुछ अपने पुराने जो थे उन लोगों के तो उन लोग फेक एलिकेशन लगा रहे हैं और एफायर की कॉपी डाल रहे हैं तो कोई बात नहीं है तुम भी यही हो हम भी यही है मैं भी बहुत सारी एंसी किया हूँ और एफायर किया हूँ साई टाइम पे जो गलत है वो बार्स के पीछे रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है मुझे मुंबई पुलिस के और इंडिन कॉंस्टिटीशन के पूरा पूरा भरुसा है तो कोई दिक्कत नहीं है जितने भी मेरे चाने वाले हो घबराओ मत बहुती जल्द सच आप लोग के सा नहीं ताज़तरीन अपडेट्स के लिए हमारा चानल फल में भी